नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल airforce exam paper में। तो दोस्तों आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं एयरमैन ग्रुप बाई गैर तकनीकी ट्रेड का रागा का प्रैक्टिस सेट। ठीक है दोस्तों, तो ये प्रैक्टिस सेट जो होगा वो तीस नंबर का है। तो आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके रेड रेड बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए ये आपके सामने लिखा हुआ है कि यदि थीटा बराबर टू पाई अपान थ्री तो साइन थीटा का मान क्या होगा। ठीक है दोस्तों, ये हमारा चैप्टर त्रिकोणमिति का एक सवाल है। तो इसमें लिखा है थीटा बराबर है पाई अपान टू पाई अपान थ्री। देखिए इसका मतलब क्या हुआ, टू पाई अपान थ्री का मतलब क्या हुआ, दो और पाई का मतलब होता है एक सौ अस्सी। ठीक है, तो एक सौ अस्सी और अपान करेंगे हम तीन, तो हमारा कितना हो गया तिछाक अठारह, हमारा हो गया है एक सौ बीस। ठीक है, तो हमारा थीटा का मान कितना है एक सौ बीस अंश। ठीक, अब देखिए आप लोग इतना समझ गए होंगे, अगर आप लोग इतना समझ गए हैं तो आगे वीडियो तक बने रहिएगा। देखिए लिखा है साइन थीटा, तो मतलब साइन एक सौ बीस अंश का हमसे मान पूछा गया है। हम यहाँ क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे साइन, ये हो जाएगा नब्बे प्लस तीस, ये हो जाएगा साइन नब्बे प्लस थीटा बराबर क्या होता है कॉस थीटा, मतलब कॉस तीस रहेगा यहाँ पर और प्लस का प्लस ही रहेगा। कॉस तीस का मान कितना होता है, कॉस तीस का मान दोस्तों हमारा होता है अंडर रूट तीन बटा दो। ऑप्शन नंबर बी में रखा है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो को आप लोग लास्ट देखिएगा क्योंकि इससे आपको बहुत कुछ फ़ायदा मिलने वाला है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, आ रहा है कि एक पासे को फेंकने पर छः अंक के ऊपर आने की प्रायिकता क्या होगी। देखिए पासे में जो अंक होते हैं वो होता है एक दो तीन चार पाँच छः। एक साइड में मतलब एक होता है, फिर दूसरे में दो बिंदी होती हैं, तीसरी साइड में तीन बिंदी होती हैं, चार बिंदी, पाँच बिंदी, छः बिंदी होती हैं। तो लिखा है पासे को फेंकने पर छः अंक के ऊपर आने की, मतलब छः ऊपर आ गया हमारा। तो छः देखिए टोटल कितनी संख्या है, टोटल संख्या छः है और छः में से हमारा छः आया, इसका मतलब सिर्फ एक, ठीक है, एक बार, तो हमारा हो जाएगा इसका एक बटा छः। तो ऑप्शन नंबर देखिए सी में रखा है, तो सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा एक अपान छः। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है पाँच मीटर लंबे, छः मीटर लंबे, पाँच मीटर चौड़े तथा चार मीटर ऊंचे कमरे में रखे जा सकने वाला बांस की अधिक से अधिक लंबाई ज्ञात कीजिए। इसका मतलब क्या हुआ, अगर आपके पास कोई कमरा इस प्रकार से है तो इसमें कितनी लंबाई का आप बांस रख सकते हैं। इसका मतलब इस प्रकार से अगर हम रखेंगे इस प्रकार से तो हमारा बांस जो है वो लंबा लंबा आ सकता है। ठीक है, तो दोस्तों इसका मतलब क्या हुआ, ये हमारा बन जाएगा एक घनाभ और हमें क्या निकालना है, घनाभ का विकर्ण निकालना है। ठीक है, विकर्ण क्या होता है, अंडर रूट लंबाई स्क्वायर प्लस चौड़ाई स्क्वायर प्लस ऊंचाई स्क्वायर। याद करिएगा सूत्र क्या होता है, घनाभ का विकर्ण क्या होता है, अंडर रूट लंबाई स्क्वायर प्लस चौड़ाई स्क्वायर प्लस ऊंचाई स्क्वायर। लंबाई कितनी है, छः मीटर, छः का स्क्वायर हो जाएगा, चौड़ाई पाँच मीटर, पाँच का स्क्वायर प्लस ऊंचाई कितनी, चार मीटर, चार का स्क्वायर। इतना हमारा हो गया है। हल करेंगे इसका आगे, छः का वर्ग होगा छत्तीस, पाँच का वर्ग कितना होगा पच्चीस और चार का वर्ग कितना होगा सोलह।
और हल करिएगा इसका कितना हो जाएगा, देखिए छः छः बारह पाँच कितना हुआ, सत्रह का सात हासिल लगा एक, एक दो दो चार तीन सात, हमारा कितना हो रहा सतहत्तर। तो देखिए ऑप्शन नंबर ए में रखा है अंडर रूट सतहत्तर, तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। ये भी सवाल आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, एक समबाहु त्रिभुज के प्रत्येक भुजा छः सेमी है, इसकी ऊंचाई ज्ञात कीजिए। देखिए सबसे पहले हम आपके सामने एक समबाहु त्रिभुज बना रहे हैं, ठीक, ये मान लीजिए समबाहु त्रिभुज हमारा है और इसकी ऊंचाई ये है, ठीक है, ये इसकी ऊंचाई है। हमसे क्या रखा है, प्रत्येक भुजा छः है तो ये वाली छः, ये वाली छः, ये वाली पूरी कितनी होगी छः, तो आधी यहाँ वाली इतनी कितनी तीन रह जाएगी वाली, इतना आप समझ रहे होंगे, ये हमारी तीन रह जाएगी, सिर्फ इतनी यहाँ से लेकर यहाँ तक ये हमारे तीन हो गए। अब आप समझिएगा ये हमारा एक बन रहा है समकोण त्रिभुज, ये हमारा क्या बन रहा है समकोण त्रिभुज। तो समकोण त्रिभुज का हमें लंब निकालना है, तो लंब बराबर क्या होता है सूत्र, देखिए लंब बराबर, लंब बराबर हो जाएगा अंडर रूट कर्ण का स्क्वायर और माइनस का आधार का स्क्वायर। तो क्या करेंगे, अंडर रूट कर्ण कितना है, कर्ण है छः, तो छः का स्क्वायर और माइनस का आधार हमारा है तीन का स्क्वायर। हल करिएगा, देखिए छः का स्क्वायर होता है छत्तीस माइनस तीन का होता है नौ, छत्तीस से नौ गया कितना बचेंगे, कुछ लोग कहेंगे पच्चीस, लेकिन पच्चीस तो हमारा नहीं आएगा क्योंकि सोलह से नौ गया बचा सात और दो सत्ताईस बचेगा। सत्ताईस का वर्गमूल आपको निकालना है, हमारा कितना आएगा तीन अंडर रूट तीन। तो आपको देखिए ऑप्शन नंबर डी में रखा है तीन रूट डी, तो टी आप तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद देखिएगा आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में हमसे क्या बात की गई है, हमसे क्या पूछा गया है अगले क्वेश्चन में। हमसे कहा है छः अपान ग्यारह प्लस सात बटे आठ माया भाग लगा है सात बटे सतहत्तर बटे चालीस, इसका मान हमसे पूछा गया है। सिंपल सा काम करेंगे, पहले भाग वाला हल करेंगे उसके बाद में जोड़ लेंगे। कैसे करेंगे, छः बटा ग्यारह प्लस अब लिखा है सात बटे आठ और भाग की जगह क्या लगाएंगे गुणा, और भिन्न को पलट लेंगे हो जाएगी हमारे चालीस बटे सतहत्तर। इतना तो आप समझ रहे होंगे। अब देखिए हल करेंगे, आठ इक्कन आठ, आठ पंचे चालीस और सात इक्कन सात, सात इक्कन इक्कन, हमारा कितना हो गया है छः बटे ग्यारह और प्लस पाँच इक्कन पाँच बटे ग्यारह। जब भी किसी भिन्न के हर समान होते हैं तो सिर्फ एक बार लिखते हैं और अंश को जैसे का तैसा लिख देते हैं। छः प्लस पाँच हो गया, कितना हो गया ग्यारह अपान ग्यारह, कितना आया एक। तो ऑप्शन नंबर देखिए आप डी ऑप्शन देखा है एक, तो डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। बने रहिए इस वीडियो में लास्ट तक। और देखिए अगला सवाल हमसे क्या करा है, राम की आय मोहन की आय से बीस परसेंट कम है, मोहन की आय राम की आय से कितने परसेंट अधिक है, आपसे बात की गई है। राम की आय मोहन की आय, इसको मतलब राम की आय मोहन की आय, ठीक है। राम की आय जो है वो मोहन की आय से बीस परसेंट कम है। अगर राम की आय जो है, अगर मोहन की आयु सौ है, सौ परसेंट, तो राम की आय कितनी आएगी, राम की आय मोहन की आयु से का रखा है कि राम की आय मोहन की आय से बीस परसेंट कम है। राम की आय जो है मोहन से बीस परसेंट कम है, इसका मतलब राम की अस्सी। समझिए आप लोग, अगर मोहन की आय सौ है तो राम की आय कितनी हो जाएगी अस्सी। पूछा गया है मोहन की आय राम की आय से कितने परसेंट कम है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसका माइनस करना पड़ेगा। हमारा सौ से अस्सी गया बचा बीस। देखिए बटे में क्या करेंगे, लिखा है मोहन की आय राम की आय से, किसकी आय से, राम की आय से, तो राम की आय कितनी अस्सी है, तो अस्सी लिखिए बटे में गुणा करिए सौ से, बीस इक्कन बीस, बीस चक्को अस्सी और चार इक्कन चार, चार पच्चीस सौ, पच्चीस परसेंट जो है अधिक है। कितने परसेंट अधिक है? पच्चीस परसेंट। देखिए हमारा उत्तर आ गया है और आप लोग भी इसे अपनी कॉपी कलम निकाल के बैठिएगा और इसे लगाने की प्रैक्टिस कीजिएगा। अगला सवाल देखिएगा, मुंबई एक्सप्रेस दिल्ली से मुंबई के लिए चार चौदह बजकर तीस बजे छूटती है, जिसकी चाल साठ किलोमीटर प्रति घंटा है। तथा राजधानी एक्सप्रेस इसी के पीछे सोलह बजकर तीस बजे छूटती है, जिसकी चाल अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा है। राजधानी एक्सप्रेस मुंबई एक्सप्रेस को कितनी दूरी पर पकड़ लेगी? तो देखिए दोस्तों, इस सवाल को हम लोग किस प्रकार से हल करेंगे। मुंबई एक्सप्रेस दिल्ली से मुंबई के लिए कब निकलती है? चौदह बजकर तीस मिनट पर, ठीक है, चौदह बजकर तीस मिनट और ये सोलह बजकर तीस बजे। तो इसका मतलब हुआ इन दोनों में अंतर कितना है? इन दोनों में अंतर है दो घंटे का, ठीक, समझिएगा। एक जो है पहले निकलती है और एक बाद में कितने घंटे लेट, दो घंटे लेट निकलती है। तो देखिए पहली वाली गाड़ी जो है वो दो घंटे आगे चली जाएगी, कितने आगे आएगी, जिसकी चाल कितनी है, साठ किलोमीटर प्रति घंटा, ये आपसे कह रहा है। तो इसका मतलब हुआ कि जो पहले वाली गाड़ी है मतलब मुंबई एक्सप्रेस, ये कितनी दूरी तय कर लेगी, ये दूरी तय कर लेगी एक सौ बीस किलोमीटर, ठीक है, एक सौ बीस किलोमीटर इसने दूरी जो है तय कर ली है, ठीक है। आप लोग सही देखिएगा, एक सौ बीस किलोमीटर दूरी तय हो गई। अब इसके बाद जो है दूसरी वाली कौन सी है, राजधानी एक्सप्रेस, ये अब इसके पीछे चलना प्रारंभ करती है। दोनों एक ही दिशा में जाएंगे, क्योंकि कहाँ जाने हैं, दिल्ली से मुंबई के लिए जाना है उन्हें। दोनों एक दिशा में जाएंगे। जब दिशाएं समान होती हैं, चालें माइनस की हो जाती हैं, तो इसका मतलब यहाँ पर हम चालों को घटाएंगे। देखिए किस प्रकार से घटा रहे हैं वो आप देखिएगा, पहले घटाइए, चाल एक की थी अस्सी, दूसरे की है साठ, घटाएंगे तो हमारे कितने आ गए, बीस किलोमीटर प्रति घंटा हमारी आ गई चाल। चाल हमारी निकल के आ गई और दूरी निकल के आ गई। हम निकालेंगे पहले समय, समय मतलब टाइम, टाइम बराबर क्या होता है, समय बराबर दूरी बटे चाल। दूरी हमारी है एक सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटा और समय कितना है हमारा, मतलब चाल कितनी है, चाल हमारी है बीस किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। तो देखिए काटेंगे हो जाएगा छः घंटा। तो इसका मतलब क्या है कि छः घंटे बाद वह उसे पकड़ लेगी। लेकिन लिखा है राजधानी एक्सप्रेस मुंबई एक्सप्रेस को कितनी दूरी पर पकड़ लेगी, तो ये छः घंटे बाद पकड़ लेगी। इसका मतलब क्या हुआ कि हमें क्या लिखना है यहाँ पर, छः घंटा हमें समय दिया है और हमें इसकी चाल राजधानी एक्सप्रेस की जितनी चाल है उससे हमें गुणा कर लेना है, ठीक। कितनी है, अस्सी लिखा है तो लिखेंगे अस्सी, आठ से कितना हुआ अड़तालीस, मतलब चार सौ अस्सी जो है किलोमीटर की दूरी पर उसे पकड़ लेगी। ऑप्शन नंबर आपके सामने सी ऑप्शन लिखा हुआ है, तो सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। देखिए इसके बाद में अगला सवाल हमसे कह रहा है कि एक व्यक्ति ने एक मकान अड़तीस सौ में खरीदा और पाँच परसेंट लाभ पर बेच दिया, मकान का बिक्री मूल्य क्या होगा। जितने में कोई भी चीज़ खरीदते हैं उसे कहते हैं सीपी, मतलब कॉस्ट प्राइस, मतलब क्रय मूल्य, और बेचना सेलिंग प्राइस, बिक्री मूल्य। अब सवाल को अच्छी तरह समझिएगा। लिखा है अड़तीस सौ रुपये में खरीदा, इसका मतलब सीपी हमारा कितना है, सीपी है अड़तीस सौ रुपये।
ठीक है, देखिए हमने बताया था आपको एक बात कि सीपी हमेशा सीपी हमेशा कितना होता है, हंड्रेड परसेंट। ठीक है, हंड्रेड परसेंट कितना है, अड़तीस सौ। हमसे पूछा गया और पाँच परसेंट लाभ पर बेच दिया है। लाभ पर कितने लाभ पर बेचा है, पाँच परसेंट। इसका मतलब क्या हुआ कि सौ पर पाँच, तो मतलब एक सौ पाँच परसेंट की वैल्यू हमसे पूछी गई कितनी होगी। तो देखिए आप लोग क्या करेंगे, पहले देखिए यहाँ से एक परसेंट की वैल्यू निकालिए, तो एक परसेंट की वैल्यू हमारी कितनी आ गई, एक की आ गई अड़तीस, हमें निकालनी एक सौ पाँच की है, तो हम क्या करेंगे एक सौ पाँच और गुणा करेंगे किससे, अड़तीस से। ठीक है, इतना काम करेंगे हम। देख करके दिखा रहे हैं आपको यहाँ पर एक सौ पाँच और अड़तीस से गुणा करेंगे, देखिए कितना होगा, आठ पंचे चालीस और आठ अक्कन आठ, फिर देखिए कितना हो जाएगा तीन पच पंद्रह और तीन अक्कन तीन, कितना हो गया जीरो नौ नौ तीन, हमारा आ गया उनतालीस सौ नब्बे रुपये। तो ऑप्शन नंबर ए वाला जो होगा वो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए इसके बाद अगला सवाल हमसे क्या कह रहा है, दो की पावर तीन गुणा तीन की पावर दो गुणा पाँच की पावर चार गुणा सात तथा दो की पावर चार दो गुणा तीन की पावर दो गुणा पाँच गुणा ग्यारह का मासा ज्ञात कीजिए। तो देखिए मासा निकालने के लिए सिंपल सा तरीका क्या होता है वो आप समझिएगा। पहले जो चीज़ दोनों जगह कॉमन होती है, मतलब जो चीज़ दोनों में उपस्थित होती है वही हमारी क्या होती है, मासा होती है। तो आइए समझते हैं, देखिए इसमें क्या कॉमन मिल रहा है हमें। अगर यहाँ पर बात करें, यहाँ पर, यहाँ पर, तो यहाँ पर दो की पावर तीन, यहाँ पर दो की पावर दो, तो इसका मतलब क्या है कि दो की पावर दो जो है वो दोनों जगह है, तो बाहर निकल आएगी वो। इसके बाद देखिए तीन की पावर दो और यहाँ पर तीन की पावर दो, तो तीन की पावर दो बाहर निकल आएगी गुणा पाँच की पावर चार, पाँच सिर्फ, तो सिर्फ पाँच या पाँच की पावर चार क्या लिखेंगे, छोटी वाली घात, तो सिर्फ पाँच लिखेंगे गुणा यहाँ पर सात, यहाँ पर ग्यारह, तो कुछ नहीं है तो सिर्फ छोड़ देंगे इतना ही। हल्का लीजिए, दो की पावर दो का मतलब चार गुणा तीन की पावर दो का मतलब नौ गुणा और पाँच का पाँच कितना होगा, नौ चौक छत्तीस और गुणा पाँच, छत्तीस पंचे कितना हमारा होगा एक सौ अस्सी। तो आपको ऑप्शन नंबर देखिए ए में रखा है एक सौ अस्सी, तो ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और यदि आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक अवश्य कीजिएगा। अगला सवाल हमारे सामने एक कक्षा के चौबीस छात्रों का औसत भार चालीस किलोग्राम है। यदि अध्यापक का भार भी सम्मिलित कर दिया जाए तो औसत भार एक किलोग्राम बढ़ जाता है। अध्यापक का भार क्या होगा? आपको इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले चौबीस छात्रों का औसत भार कितना है चालीस, लिख लेना है कि चौबीस छात्रों का औसत कितना है चालीस, तो इनका योग कितना होगा, इनका योग योग कितना होगा, इसकी गुणा कर लीजिए चौबीस गुणा चालीस, तो चौबीस चक्को छियानवे मतलब नौ सौ साठ, इसका योग हमारा कितना आ गया नौ सौ साठ। फिर हमसे करा है यदि अध्यापक का भार भी सम्मिलित किया जाए, देखिए चौबीस छात्र थे एक अध्यापक, टोटल कितने हो गए हमारे पच्चीस, तो औसत एक किलोग्राम बढ़ जाता है। पहले औसत था चालीस, अब एक बढ़ जाता है, इसका मतलब कितना हो गया इकतालीस हो जाता है। हमें इसकी गुणा कर लेनी है, देखिए कैसे करेंगे, पच्चीस एकन पच्चीस का पाँच, हासिल लगा दो, पच्चीस चक्को सौ और दो एक सौ दो, हमारा इतना जो है निकल के ये आ चुका है। हमें क्या करना है, इसमें से इसे घटाना है, माइनस करना है, तो हमें अध्यापक का भार पता लग जाएगा। देखिए पाँच से जीरो का पाँच जगह यहाँ पर, हासिल लेंगे बारह, छः के छः बचेंगे यहाँ पर, और नौ से नौ का जीरो, तो पैंसठ वर्ष। अध्यापक की उम्र कितनी है, पैंसठ वर्ष है। ऑप्शन नंबर डी है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिएगा अगला सवाल हमसे क्या कह रहा है, अनुक्रम आपको दे रखा है बीस, अट्ठाईस, इकतालीस, उनसठ, बयासी, तो आगे आपका खाली स्थान पर क्या आएगा। ठीक है दोस्तों, आपको यहाँ पर ये बताना है। तो देखिए इसे कैसे लगाएंगे हम लोग, लिखा है अनुक्रम बीस, अट्ठाईस, इकतालीस, उनसठ, बयासी और यहाँ पर क्या भरा जाएगा। ठीक है, तो देखिएगा क्या कर रहे हैं हम लोग। यहाँ पर हमने इसे जूम कर लिया है, अब देखिएगा। ठीक है, यहाँ से हमें आना है बीस से अट्ठाईस पर। हम क्या करेंगे, यहाँ से बीस से अट्ठाईस पर आएंगे, प्लस कार्ड करेंगे तभी तो हो पाएगा हमारा। और अट्ठाईस से जब हम इकतालीस पर आएंगे तो देखिए हमें आठ और तीन ग्यारह का एक हासिल लगा, मतलब इस प्रकार से हमें यहाँ पर तेरह जोड़ना है। ठीक है, आगे बढ़िएगा, नौ से एक गया आठ और पाँच से एक गया चार, मतलब अठारह जोड़ना है यहाँ पर। पहले हमने आठ जोड़ा, फिर तेरह, फिर अठारह। अब की बार कितना जोड़ेंगे, बारह से नौ गया बचा तीन और दो, मतलब तेईस। देखिए दोस्तों आपको एक चीज़ दिख रहा है यहाँ पर, पहले आठ जोड़ा, फिर तेरह, फिर अठारह, फिर तेईस। तो अब की बार कितना जोड़ेंगे, अब की बार जोड़ेंगे हम लोग, देखिए पहले आठ, फिर तेरह, फिर अठारह, फिर तेईस, फिर कितना अट्ठाईस को हम जोड़ेंगे तो हमारा हो जाएगा आठ दस का जीरो हासिल लगाया ग्यारह, एक सौ दस। ऑप्शन नंबर सी में रखा है, तो सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन से क्या कह रहा है, यदि रेट का कोड, देखिए क्या कह रहा है, यदि रेट का कोड अठारह एक बीस पाँच है तो डियर का कोड क्या होगा। आप सभी जानते हैं कि आर जो होता है वो अठारह नंबर पर आता है और ए होता है एक नंबर पर आता है, टी होता है ट्वेंटी पर आता है और ई कितने पर आता है, पाँच पर आता है। आप इतना सभी जानते हैं, तो वही काम हमें यहाँ करना है। डी ई ए आर लिखा हुआ हमारे सामने है, डी आता है चार पर, डैश लगाइए, ई आता है पाँच पर, डैश लगाइए, ए आता है एक पर, डैश और आर अठारह पर। इस प्रकार से हमारा निकल गया चार पाँच एक और अठारह, तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question है कि एक लड़का एक निश्चित स्थान से चलना प्रारंभ करता है, वह पहले उत्तर की ओर मुँह करके छः किलोमीटर चलता है, फिर दाहिने ओर मुड़कर आठ किलोमीटर चलता है, फिर दाहिने ओर मुड़कर छः किलोमीटर चलता है और फिर दाहिने मुड़कर अठारह किलोमीटर चलता है। प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है? इसमें के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग सबसे पहले देखिए लड़का क्या करता है, स्टार्ट करता है। एक लड़का एक निश्चित स्थान चलना प्रारंभ करता है, पहले उत्तर की ओर मुख करके छः किलोमीटर चलता है। यहाँ मान लीजिए लड़का है, ठीक है, ये छः किलोमीटर गया उत्तर की ओर, ऊपर की ओर गया कितना, छः किलोमीटर गया, ठीक है। फिर दाहिने मुड़कर, अब दाहिने मुड़ा मतलब इधर मुड़ा, आठ किलोमीटर चलता है, आठ चल गया, ठीक है। फिर दाहिने मुड़कर छः किलोमीटर चलता है, इसका फिर से इधर मुड़ा और छः चल गया अब इधर से, ठीक है, छः चल गया, यहाँ पर आ गया अभी। फिर दाहिने मुड़कर मतलब इस तरफ मुड़ेगा, कितना चलेगा, अठारह किलोमीटर, मतलब इस तरफ चला और इसे चला, कितना चला, अठारह चला है। वह प्रारंभिक स्थान से कितने दूर है, आपको बताना है, यहाँ पर है तो कितनी दूर पर है। देखिए ये वाले इतनी दूरी आठ हो जाएगी, ये वाले तो हमारी ये कितनी बची है, अठारह से आठ का दस बची है, तो इसका मतलब पहले यहाँ पर था, अब वो यहाँ पर आ गया, कितनी दूर आ गया है, दस किलोमीटर। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question हमारा क्या है, एक विद्यालय के विद्यार्थियों को एक पंक्ति में खड़ा किया जाता है तो ए का स्थान बाएं से इक्कीसवां, दाएं से तीसवां है। मान लीजिए एक पंक्ति है, इसमें ए यहाँ पर बैठा है, ये इधर से मतलब क्या आ गया, बाएं से इक्कीसवां, और बाएं से मतलब इधर से है इक्कीस नंबर पर और इधर से कितने नंबर पर है, तीस नंबर पर। तो हम लोग क्या करेंगे, इक्कीस तीस को जोड़ेंगे पहले, तो इक्कीस तीस हमारा हुआ इक्यावन, माइनस का एक कर दीजिए हो जाएगा पचास। तो यही हमारा ऑप्शन हो जाएगा पचास। तो ऑप्शन नंबर देखिए बी में रखा है, तो बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद देखिए अगला सवाल हमसे क्या करा है, एक चार दस बाईस छियालीस चौरानवे एक सौ छियासी में बेमेल क्या है। बेमेल इसका मतलब क्या हमें करना है, यहाँ पर एक में जोड़ना है कि चार आ जाएँ। कितने जोड़ेंगे हम लोग, एक तीन कितना होता है चार। फिर देखिए चार से आया दस पर, प्लस का छः किया है, फिर दस से बाईस पर तो प्लस का कितना किया बारह किया है। पहले तीन, फिर तीन दूनी छः, फिर छः दूनी बारह। तो अब की बार क्या करेंगे, प्लस का चौबीस करेंगे, तभी तो होगा चौबीस ये हो गया। देखिए चार दो कितना हुआ, चार दो छः, दो दो चार, ठीक हो गया। इसके बाद यहाँ पर कितना करेंगे, देखिए पहले तीन, फिर तीन दूनी छः, फिर तीन छः दूनी बारह, दूनी चौबीस दूनी, यहाँ पर करेंगे अड़तालीस, प्लस का अड़तालीस करेंगे तो आठ छः चौदह का चार आंसर लगाए, बिल्कुल सही है। अब क्या कितना करेंगे, अड़तालीस में कितना होता है छियानवे, छियानवे जोड़ेंगे, छः चार दस का जीरो हासिल लगा एक, नौ नौ अठारह एक उन्नीस, एक सौ नब्बे आया हमारा, लेकिन एक सौ छियासी बेमेल हो गया है। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल हमसे क्या करा है देखिए, अब देखिए लिखा है दिए गए प्रश्न में चार आकृतियां दी गई हैं, इन चारों आकृतियों में से तीन आकृतियां किसी न किसी प्रकार एक जैसी हैं तथा एक आकृति अन्य तीनों से भिन्न है। इस भिन्न आकृति के नीचे दिए गए अक्षरांक ओ को वृत्त से घेर दें। आपको यहाँ पर देखना है यहाँ पर कि ये वाला लाइन जो है ये बिल्कुल पॉइंट के नज़दीक है, ये लाइन बिल्कुल पॉइंट के नज़दीक है, ये वाली तो दूर है और ये वाली भी नज़दीक है, तो ये तीनों सही होंगे, लेकिन सी ऑप्शन जो होगा वो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपके सामने प्रश्न लिखा हुआ है, आपको इसमें देखना है, क्या देखना है वो आप देखिए पहले। इसमें आपके सामने जो है वृत्त बना हुआ है, ठीक है। उसमें आपको क्या करना है, देखिए डबल वृत्त बनाना है अपने, एक छोटा बनाना है, एक उसके ऊपर बनाना है बड़ा सा। उसके बाद क्या करना है इसमें देखिए लाइन पहले इस साइड में थी, फिर इस साइड में हो गई, फिर इस साइड में हो गई, तो अब क्या होगी इस साइड में हो गई, तो इस बार इस साइड में आपको लाइन भी करना है, ठीक है। तो इस साइड में लाइन भी कर दी हमने। और उसके बाद देखिए पहले वाले में एक बिंदु, दूसरे में दो, तीसरे में तीन, चौथे में चार, तो इस इस तरफ लाइन हो और चार बिंदु हो। ऑप्शन नंबर ए वाला है वही तो है कि दो चार लाइनें भी हैं, मतलब चार बिंदु भी हैं और इस तरफ के लिए लाइन भी है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल आपके सामने आ चुका है। इसमें देखिए आप लोग क्या करेंगे, ये वाली आकृति बिल्कुल सेम जैसी है, आपको दिख रहा है, सिर्फ आपका पॉइंट यहाँ से उठ के नीचे आ गया है, ठीक है। ये वाली आकृति बिल्कुल इसके सेम जैसी होगी, लेकिन ये वाला पॉइंट तो उठ के ये वाला तो नीचे आ सकता है इसके विपरीत, लेकिन ये विपरीत जाएगा तो वहीं पर रहेगा। तो ऑप्शन नंबर बी वाला जो होगा वो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। प्रश्न आकृतियाँ आपको दी हैं, उत्तर आकृतियाँ आपको दी हैं, आपको बताना है कौन सा ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। देखिए यहाँ पर ब्लैक पार्ट उसका है जितना यहाँ पर सफ़ेद पार्ट है। सही से देखिए चित्र को, चित्र में आपको दिख रहा है जितना पार्ट उसका ब्लैक है उतना यहाँ पर व्हाइट है। यहाँ पर भी क्या करना है हमें, ब्लैक पार्ट है तो इसका पार्ट व्हाइट हो जाएगा। व्हाइट पार्ट इसका ऑप्शन नंबर सी में रखा है, तो सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी। अगले सवाल में हमसे कहा रखा है, देखिए आपको सामने चित्र आ गया है आपके, इसमें इन्होंने क्या किया है, इसमें इन्होंने बस इतना किया है कि ये वाला त्रिभुज जो था ये बिल्कुल नीचे ले गया है और ये वाला कहाँ ले गए, ऊपर लेके गए, ठीक है। तो आपको वही करना है, इस वाले में ये ऊपर ले जाना है, ये नीचे लाना है। तो देखिए हम ये वाला नीचे लाएंगे, ऊपर जाएंगे, मतलब ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर डी। अगले क्वेश्चन में देखिए अब आपके सामने जीके के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न जो प्रैक्टिस सेट में दिए आते हैं वो आपके सामने आ चुके हैं। देखिए इकतालीस नंबर में लिखा हुआ है हमारा क्वेश्चन क्या है कि जादू या चमत्कार संबंधी वर्णन किस वेद में है? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। तो इसका right option option number D हो जाएगा इसका, अथर्ववेद में जो है जादू या चमत्कार संबंधी वर्णन दिए गए हैं। बयालीस नंबर कह रहा है द्वितीय बौद्ध संगीत का आयोजन कहाँ हुआ था? राजगृह में, वैशाली में, पाटलिपुत्र में, कश्मीर में। द्वितीय बौद्ध संगीत वैशाली में हुई थी, तो ऑप्शन नंबर दूसरा इसका क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तैंतालीस नंबर की बात करें अगर हम लोग, लिखा है नागरिकता संबंधित वर्णन संविधान के किस भाग में है? भाग एक, दो, तीन, चार, तो भाग दो में है इसका वर्णन, ठीक है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन कह रहा है हमसे, भारत का राष्ट्र केंद्रीय बैंक है भारतीय रिजर्व बैंक, भारतीय state bank, bank of India, IDBI. तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट होगा, भारतीय रिजर्व बैंक जो है वो केंद्रीय बैंक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है इंडियन कैंसर रिसर्च सेंटर कहाँ पर स्थित है? मुंबई, नई दिल्ली, बंगलौर और इसके बाद चौथा हमारा है लखनऊ में। तो इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, मुंबई में है। छियालीस नंबर क्वेश्चन है प्रकाश अमृतराज का संबंध किस खेल से है? गोल्फ, निशानेबाजी, क्रिकेट और टेनिस। आपके सामने चार ऑप्शन है जिसमें से आपका डी ऑप्शन राइट होगा, टेनिस। प्रकाश अमृतराज टेनिस से संबंधित है, ठीक है। इसके बाद देखिए सैंतालीस नंबर कहा गया है विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी कौन सी है? गुल्फ कौन सी, मतलब क्या है, मैक्सिको की खाड़ी जो है सबसे बड़ी खाड़ी है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए क्या कहा गया है कि निम्न में से किसे सिटी ऑफ ड्रीमिंग स्पाइस कहा जाता है? न्यूयॉर्क को, रोम को, ऑक्सफोर्ड, दार ए सलाम। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा इसका, ऑक्सफोर्ड को कहा जाता है, ऑक्सफोर्ड। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। उनचास नंबर कहा गया है निम्न में से कौन ऐसा एक ठंडा प्रदेश पवन नहीं है, ठीक है, पवन नहीं है। आपके सामने एक क्वेश्चन ऑप्शन देखें, बोरा, मिस्ट्रल और लिवांटर और सिरोक्को। तो सिरोक्को जो है वो ठंडा पवन नहीं है, ठीक है, सिरोक्को। और लास्ट क्वेश्चन हमारा है कि एशिया महादेश नहीं है, क्षेत्रफल में पहले स्थान पर, जनसंख्या में पहले स्थान पर, क्षेत्रफल में दूसरे एवं जनसंख्या में पहले स्थान पर, या क्षेत्रफल तथा जनसंख्या दोनों में पहले स्थान पर। तो इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, क्षेत्रफल में दूसरे और जनसंख्या में पहले स्थान पर। इस प्रकार से हमारा प्रैक्टिस समाप्त हो गया है। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा, और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और यदि आपको रागा या अंग्रेजी के प्रैक्टिस सेट चाहिए तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप हमारे सभी वीडियो देख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।